सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे दोस्तों आप अपने Poco M3 के मोबाइल में पासवर्ड लगा सकते हो। Poco M3 के मोबाइल में जो लॉक स्क्रीन है उसमें आपको कैसे पासवर्ड लगाना है, तो इस वीडियो में इसी के बारे में बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे सभी यूट्यूब वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो Poco M3 के मोबाइल में कैसे गाइस आपको पासवर्ड लगाना है, सबसे पहले आपको सेटिंग का जो ऐप है ये वाला देख सकते हो, आपको इस ऐप को ओपन करना है। सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पासवर्ड्स एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यदि आप अपने Poco M3 के मोबाइल में पासवर्ड लगाना चाहते हो तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है पासवर्ड के ऊपर। पासवर्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले है पैटर्न, उसके बाद है पिन और उसके बाद है पासवर्ड। तो आपको इन तीन ऑप्शन में से किसी एक ऑप्शन को चूज़ करना है। आप जिस प्रकार का पासवर्ड लगाना चाहते हो आपको उसी को चूज़ करना है। मैं यहाँ पर पैटर्न पासवर्ड लगाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर पैटर्न को चूज़ करता हूँ। उसके बाद थोड़ा सा वेट करना है आपको। नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गॉट it का, आपको यहाँ यहाँ पर क्लिक करना है गॉट it के ऊपर। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर है सेट पैटर्न, तो आपको यहाँ पर अपने हिसाब से एक पासवर्ड सेट करना है, एक पैटर्न पासवर्ड सेट करना है, आप जैसा भी चाहते हो। तो मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से एक पासवर्ड सेट कर लेता हूँ और उसी को आपको दोबारा से कंफर्म करना है और यहाँ पर नीचे आपको कंफर्म के ऊपर क्लिक करना है तो आपका जो पासवर्ड है ये सिलेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पर फिंगरप्रिंट ऐड करने के लिए बोल रहा है, तो यदि आप फिंगरप्रिंट ऐड करना चाहते हो तो आपको नीचे यहाँ पर ऐड के ऊपर क्लिक करना है और यदि आप नहीं करना चाहते हो तो आपको यहाँ पर कैंसिल के ऊपर क्लिक करना है। यदि आप ऐड करना चाहते हो तो आपको ऐड के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर जो फिंगर जो पावर का जो बटन दिया हुआ है वहाँ पर आपको अपने फिंगर को लाना है और इस तरह से आपको अपने फिंगर को जहाँ पर आपका पावर बटन है, जहाँ से आप आ, मतलब फिंगरप्रिंट जहाँ से है आपके फ़ोन में, आपको वहाँ पर अपने उंगली को लगाना है और छोड़ना है, कुछ इस तरह से लगाना है और छोड़ना है। आपको इसे पूरा कंप्लीट करना है। यहाँ पर आपको लगाना है और छोड़ना है लगातार और ये कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसे करता हूँ और यहाँ पर हो चुका है। उसके बाद दोबारा से आपको करना है।
तो चलिए मैं इसे कंप्लीट कर लेता हूँ और ये अभी हो जाएगा। और ये हो चुका है, हो चुका है। और इसका नाम आप दे सकते हो कि फिंगरप्रिंट किसका है, यहाँ पर आप उसका नाम भी लिख, लिख सकते हो, पर मैं अभी लिखना नहीं चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर नीचे डन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट भी सेट हो चुका है, देख सकते हो। तो ये मेरा फिंगरप्रिंट है, ये सेट हो चुका है और पासवर्ड भी सेट हो चुका है। तो फिंगरप्रिंट से भी आप अपने मोबाइल को अनलॉक कर सकते हो और पासवर्ड को डाल के भी आप अपने अपने मोबाइल को अनलॉक कर सकते हो। इस प्रकार से गाइज आप अपने Poco M3 के मोबाइल में पासवर्ड लगा सकते हो, फिंगरप्रिंट लॉक लगा सकते हो। आशा करता हूँ गाइज ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना ताकि वो भी जान सके। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।